नमस्कार तेज हर्याना से गुर्विंदर पन्नू और हमारा स्पेशल सेगमेंट सिर्सा में कौन कितने पानी में हम चर्चा करेंगे सेगमेंट में सिर्सा की राजनीती को लेकर हम चेक करेंगे हमारे राजनीतिक विशलेशक के माद्यम से पबलिक थर्मामेटर जिससे हम ग्याद करेंगे कि आखर सिर्सा की राजनीतिक परस्तितियां कैसी है और यहां पर पांचो विधानसवा की सीटों प में पांचो विधान सबाओं के कुल 66 उमीदवारों के भागय का फैसला करेंगे मगर इससे पहले मैं पांचो सेटों का आपको पूरा वहां के मदाता बताओं और वहां से कितने केंडिडेट है सबसे पहले मेरे साथ एक ऐसे दिगज महमान हमारे सेग्मेंट में है सेरसा में कौन कितने पानी में जो किसी भी परीचे के महताज नहीं है जिन्होंने लंबे सम्मे से राजनीती में अपनी एक पहचार बना कर रखी है जिन्होंने चाहे पंजाब विधान सबा की लोगसबा की बात की जाए राजस्तान विधान सबा लोकसबा की बात करें या फिर हर्याना के ऐसे दरजनों चुनाव जिनोंने बड़ी करिबी के साथ उन सब का विशलेशन किया है और उनका विशलेशन हमेशा सो फीच दी सही भी निकला है मेरे साथ है डबवाली से वो एक सक्स जिनका विशलेशन सुनने के लिए हमारे सब सुरोता और दर्शक तो बेताब होते ही है बलकि हर्याना की लोग भी उनके विशलेशक को सही मानते है तो डबवाली से मेरे साथ है शिरी महावीर साहरन जी साथ साथ सबसे पहले आपका बहुत बहुत सबागत है चैनल पर आपका धन्यवाद तो यह हमारे साथ हम लगातर इन से चर्चा करेंगे कि आखिर सिर्सा का इस बार सेनेरियो क्या कह रहा है विधान सबागत चुनाओं को लेकर मगर बड़ी बात तो यह है कि जब लोगसबा के चुनाओं अभी कुछी महिने हुए है तो जहां पर सिर्सा के इतिहास में ऐसा पहली बार बीजेपे ने किया जहां पर टोटल आवराल एक लाग तीस हजार की जो भड़त यहां पर बीजेपे के केंड़ेट को लोगसबा में सुनीता दुगल को मिली थी तो यह ऐसे दरजनो चुनाओं निकलने के बाद कई सारे चुनाओं यहां पर निकले लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ था जैसा इस कुछ मेने पहले हुए लोगसबा की चुनाओं में हर्याना की लोगसबा से जो शेतर पढ़ता है सिर्सा में हुआ मगर अब समीकरन बिल्कुल पूरी तरह से बदलेंगे क्योंकि इस चुनाओं की परस्तितिया और मुद्दे अलग होते हैं यहां पर फेस वैल्यू जादा होती है जहां पर ग्राउंड से जुड़े मुद्दे और स्केंडेट की पूरे परदिर्शय को दिखा जाता है मगर हम सिर्सा की पांचो सिटों का लेखा जो का आपके सामने रखेंगे हमारी विशलेशक के माद्यम से और जानेंगे वहां की राजनीतिक स्थेतियां और परस्थेतियां कैसी है और कौन कैंडेट कितने पानी में और कैसा है सबसे पहले सिर्सा की बात करें तो सिर्सा में कुल इस बार दो लाक साथ हजार मद आता है और यहां से कुल 18 जो परत्याक्षी उमिदवार है वो मैदान में है दूसरे नमबर पर आता है डबवाली जहां पर दूसरे नमबर पर अगर जनसंक्या की बात करें वोटर के हिसाब से तो यहां पर 1,99,000 मत आता है और कुल 11 जहां पर उमिदवार मैदान में अपने भागय का फैसला इन वोटर के मादम से कर रहे है और फिर बारी आती है एलाबाद की जहां पर लगबग 1,80,000 मत आता है और यहां पर 13 कैंड़ेट मैदान में है रानिया की बात करें तो यहां पर 1,89,000 लगबग 16,000 और 16 कैंड़ेट यहां पर मैदान में है और कालावाला की बात करें तो यहां पर सबसे कम 8 कैंड़ेट है और यहां पर जो मत आता है कुल वो 1,77,000 के आसपास मत आता है और 8 कैंड़ेट यहां से मत आता है सबसे पहले हम चलते हैं सिरसा जिसे धर्म नगरी गुरू नगरी से जाना जाता है हम इसका लेखा जोखा देखते हैं यहां पर हमारे विशलेशक के मादियम से आके सिर्सा लोकसवा सीट है और इस बार के विधानसवा चुनाव में सिर्सा विधानसवा का चुनाव कैसा है और यहां पर कौन कितने पानी में है यहां कि स्तितियां कुछ क्या बयांग कर रही है यह तमाम बाते हम साजा करेंगे हासान साँ हम सबसे पहले सिर्सा की बात करते हैं जहांपर इस बार कुल अठारा परत्याक्षी मैदान में है अमीदवार और दो लाग साथ हजार के आशपस मत आता है यहां का सबसे पहला हम बघोलिक स्थर पर समझना चाहेंगे सर सिर्सा को सिर्सा क्योंकि अर्बन सीट मानी गई है प्रिसिमन के बाद में उसमें कुछ बदला हुए थे कि उनका जो ग्रामेंड जो इलाका था वो थोड़ा जाट बहुले जड़बा कॉंस्टोंसी के जो गाउं को इसमें शामिल कर लिया गया था 77 में जन्दा पार्टी में यहां परतैसी विजई हुआ उसके बाद में 87 में हजार चंद कंबोज लोगदल के या चोड़ देवलाल चोटाला परिवार से विजई हुए थे उसके बाद में पिछले चुनाओं में इने लोगे मकन सिंगला रनितिक रूप से उन्होंने परतैसी उतारा था और वो विजई हुए थे और हरानी जनक बात आप ये है कि इने लोग जो 87 के बाद में इतने सालों के बाद में पहली बार सिर्सा में अपना परतैसी जिता पाई अब की बार उन्होंने अपना परतैसी ही नहीं उतारा इस से आप पनाजा लगा सकते हैं कि प्रिस्तितियों में कितना बदलावाया है अब हलात इस चुनाव में लोक सबा के मुकाबले विदान सबा में में बहुत अंतर मानता हूँ ये जो चुनाव अब लड़ा जा रहा है वो मुखेत हलुपा या अजाद कुछ कहिए गुपाल कंडा और इंडियन नेशनल लोक दल ने समर्थन दिया है और लक्षमिनदास रोड़ा के दोते हैं और लक्षमिनदास रोड़ा यहां पर चार पांच बार विदायक रही है जिसमें कई बार उन्हें अजाद पर तैसी के रूपे में विजीत दर्ज की थी यहां के दबंग विदायक मने जाते रही हैं उनका दोते गोकुल सेतिया में और उसके बाद में बीजे पी के परदी ब्रातु सरिया मैदान में है मुखेते लड़ाई इन तीनों में मानने जा रही है कॉंगरिस के उशारिलाल शर्मा जो है वो पिछले जो इनके परत्यासी थे उनसे तो काफी उनमें फरक है लेकिन फिर भी मुखे मुकाबले से मैं उनको नहीं मानता ये जो चुनाव है बाज़पा जो है हवाई लहर पे चुनाव लड़ रही है लेकिन जो उन्होंने परत्यासी उतारा है जो इस सिर्शा जिला के मुखेते या सिर्शा शेहर के जो दो दिगज प्रॉफरिस गनेशिलाल जिनने अब रज़पाल पद दे दिया गया है और चोपड़ा साब ये दो मुख्या गुट यहां पे रहे इन दोनों के जो प्रिवार से जो प्रत्यासी बनना चाहते थे उन्हें दरकिनार करके बीजेपी ने एक नया चेहरा प्रदीप रात्युसरिया जो जिन पर संग की महर लगी हुई है को उतारा है इनका परभाव चुंकि सत्था के जो पांच साल जिन्हों ने मलाइख खाई उन लोगों को मुकाबले से टिक्ट के मुकाबले से बाहर कर दिया गया और अब प्रदीप रात्युसरिया चुंकि ने घर से निकाल कर लाके चुनाव मिदान में उतार दिया गया है इसलिए मुक्खे लड़ाई में आने के लिए प्रदीप रात्युसरिया शंगर्श कर रही है गुपाल कंडा एक बार जीत गए थे पिछला चुनाव थोड़े बोटों से हारे जीते तो गुरह राजय मंत्री जेसा उनको पद मिला पबलिक से उनका अच्छा खासा एक धार्मिक संस्ता से जुड़े होने की विज़े से उनका रिसू कर रहा है बावजूद इसके अबकी बार वो जो है मुक्ख्य मुकाबले में बने हुए हैं लेकिन उनकी चार साल की जो गेर हाजरी उनका खमेज़ा उनको बुक्तना पत रहा है यह क्यों जनता के बीच में वो उस तरकी की अपनी हाजरी नहीं लगबावा पारी वो चार साड़ी चार साल मतलब जो है जुनाव हारने के बाद में जनता के बीच में नहीं रही लेकिन फिर भी उनका पूरा एक नेटवर्क है शहर के अंदर हर कास्ट हर वर्ग में उनका एक विशेश तोर पे जो जनादाहार वाले जो करे करता है वो उनके साथ जुड़े ह हुए हैं इसलिए वो मुख्य मुकावले के अंदर हैं दूसरा गोकुल सेतिया पंजबी बरादरी को रिप्रेजेंट करते हैं अभी वो बाजबा के अंदर ही थे उनकी माता ने चुनाव लड़ा ता सुनिता सेतिया ने पिचला और वो थोड़े मारजन से चुनाव हार ग अब उनको जो इन लों का साथ मिला है उसका उनने बड़ा फायदा हुआ है और वो मुख्य मुकावले में क्योंकि गाउँं में जो सिर्सा के साथ गाउँं लगी हुए हैं उनमें इन लों का भी प्रभा बना हुआ हैं तो उनके समर्थन के चलते जो है गोकुल सेतिया मु जातिकत समीकरनों को देखें तो गोकल सेतियों को ये बड़ाला मिल रहा है कि पंजाबी वरादरी से अकेले उमीदवार है जबकि अगरवाल समधाय से तीन परत्यासी गुपाल कंडा और परदीब रातु सरिया और जेजेपी के जो है राजिंदर गनेरी वाला तीनों जो है उसमें मोंटो का बंटवारा कम वेश होना तैह है इसलिए जो है हाथ गोकल सेतिया की जो है उसकी स्थिति थोड़ा मजबूत करती है लेकिन फिर भी कांटे की टकर रहेगी लास्ट में जो है मामला जो है वो कितना हार जीत जो है वो बहुत थोड़े मार्जन पे होगी ले जिस परकार 20 जार के लीड इस चुना में बाजबा प्रताशी को मिली थी उसमें गोकल सेतिया का भी समर्तन था गोपाल कांड़ा का भी एक बड़े इससे का समर्तन था तो अब वो हालात नहीं है इसलिए अब यह नहीं लग रहा कि हम कह सकते हैं कि बीजेपी ऐसानी से इस अगर पर्टिकुलर हम सिरसार बन की बात करें तो क्या डेरा फैक्टर भी कुछा तक इस पूरे चुनाब को कहीं न कहीं परमावित करता हूँ आपको नजर लगता है परस्तितियां कुछ बदल सकती हैं अगर उनकी तरफ से कुछ डिसीजिजन होता है तो डेरा चूंकी श समर्थक जो है वो बाजपा सरकार से कोई ज्यादा खुश नहीं है लेकिन उनकी तरफ से क्या मैसेज आता है और वो मैसेज अब कितना परभावी देता है यह भी पिछले चुनाम उन्होंने एक मुस्त जो है बीजेपी का समर्थन किया था इसमें कोई दोराए नहीं है ले यह से भी जो सीरसा के अंदर जो डेरा मेंसे जो ज्यादा फॉलावर्वर्ष हैं वो पंजबी विरादरी से जो है वो समद्द ज्यादा हैं और वो उस पर गोक Лसेतिया के वो वैसे ही समर्थन कर रहे हैं तो बाजपा का समर्थन देने का नहीं लगता कि वो शयद करेंगे तो आपको लगते है कि जो सिर्सा की परस्तितिया है वहाँ पर HLP और कहीं न कहीं जो गोकल सेतिया और तीसरे नमबर पर जहां पर BJP भी तक संघर्श करती हूं नजर आ रही है तो आपको लगते है कि मुख्या मुकाबला है जो एक HLP या फिर सेतिया जो साथ में उनका अलाइंस जो आइनल्डी के साथ है तो कहीं नहीं दोनों की बीच में प्रस्थितिया कुछ लगती है आपको हाँ धीरी दोनों की बीच में सिमिट रहा है हलांकि 19 तारीक को भी करेकरम परदानमंतर जी का बना है उससे बीजेपी सोचती है उनने भी रखवाया है कि हमेंसे का कुछ लाव मिल जाए कि उनके दोरे का वो अलग बात है कितना उससे फरक पड़ेगा वो देखने वाली बात होगी लेकिन फिल लहाल जो बीजेपी का पर्तेयसी मुख्य मुकावले में आने क्लिये शंगर्श कर रहा है अभी मुक्य मुकावला सेतिया और कांड़ा के बीच में हिमाना जा रहा है तो यह हमने सिर्सा का आपको परस्तितियों से वाकिष करा है कि सिर्सा में कौन कितने पाने में क्योंकि यहां पर इस बार HLP और कहीं न कहीं जिस तरीके से गोकल सेतिया को इस बार BGP से उन्होंने बगावत कि और इसके बाद उन्होंने आइनल्डी के साथ समझोता करके एक इंडिपेंड़ चुनाव लड़ने का जो फैसला किया है तो सारम साथ बता रहे हैं कि जिस तरीके से पंजाबी जो वोट प्रभावशा लीजो रहा है क्योंकि जिस तरीके से लक्षमदास रोड़ा वहां से कई बार चुनाव लड़े हैं और जीते हैं उन्होंने दूस तरीके से जो सबसे बड़ी ग्रिप अगर कही जाए तो वह अचलपी और गोकल सेटा की बीच में हलांकि बीजेपी भी अभी इस क्रेड़ेट को लेने में लगी है कि जिस तरीके से लोक्सवा चुनाव में एक भारी वरकम जीत मिली थी और पहली बार इतिहास में कम पर मुकाबला थोड़ा टफ है मगर टकर सिर्फ सीधे तोर पर यहां पर है चलपी और सेत्या के बीच में है